आओ बच्चों सुनो सुनाए तुम्हारे फायदे की बात खूब बढ़ होगे आगे क्योंकि है ये बड़े काम की बात स्वस्तिर होगे उम्र बढ़ेगी और बनोगे तुम्बल बात सुक्संपत्ति मिल जाएगे बन जाओगे तुम्धनवान सारे गरे गरे सारे मागा मागा पामागारे साँ वित्यावान बनोगे जग में मानों और यश्पाओगे आने वाले युग में बच्चों महापरिश कहलाओगे इनको कभी भूल मत जाना गात बांध रख लेना तात देख पड़ेगी छोटी छोटी पर है बड़े काम की बात प्यारी बच्चों सुर्योदय से पहले ही जग जाओ तुम फिर सबसे पहले इश्वर के आगे शीश छुकाओ तुम प्यारी बच्चों कहो प्रेम से रघुपति रघवराचारां फिर देखो बनते हैं कैसे दिन भर सभी बिगड़ते काम फिर बिस्तर को छोड़ कर तुम धरते पर जब पैर रखो हाथ जोड अच्छी मन से धरती माता का धान धरो बिस्तर से उठते ही माता और पिता को करो प्रणाम जिनसे तुमको जनम मिला है और मिला है घर और ना सारे गरे गरे सारे मागा मागा पा मागा रेसा इनके शुब आशिरवाद से ताकत ऐसी आती है आयू बढ़ती यश मिलता है वित्या बढ़ती जाती है फिर बिस्तर से उठते ही ताजा जल रोज पिया करो शौचा ले जाकर तब खुद को साफ सुथरा किया करो शौचाले से आकर साबन से हातों को धोना तुम अच्छे से साफ कर लो हातों का कोना कोना तुम तातुन करके कुल्ला करना और तभी करना अस्मान मंदिर में जाकर या घर पर इश्वर का तब करना धा सुभ घूमना उपियोगी है इसको भूल न जाना तुम और पॉश्टिक भोजन ही रोज घर पर खाना तुम खड़े खड़े या चलते चलते बिस्तर पर बैठी या लेट बाती करते कभी न खाना इससे रोगी होगा पेट प्यारे बच्चों हलकी भोजन से हलका रहता है तन सात्विक भोजन को खाने से ही सात्विक होता है मन सारी गड़े गड़े सारी मागा मागा पामागा रे साथ भोजन करकी बच्ता लेकर जाना तब विध्या लेको बुद्धी बढ़ेगी यान बढ़ेगा पाओगी यश्कों बलको पढ़ना अच्छा है पर किताब के केरे मत बन जाना खुली हवा में पैदानों में रोज खेलने भी जाना दिन में भूल कभी मत सोना करते ही रहना कुछ काम सोने को तो रात बनी है उसी समय करना आरा बिस्तर पर जा कर दिन भर के सब कामों को दोहराना मन ही मन भगवान का नाम ले करके तुम सोजाना ये सब और इन्ही के जैसे जितने भी है अच्छे काम ये सब करना ही तुम समझो अच्छा और जरूरी काम ऐसा करने से तुम जीवन बहुत अनोखा पाओगे धर्ती पर सम्पानित होगे महापुरुष कहलाओगे दिख रही है छोटी छोटी पर है बड़े काम की बात दिख रही है छोटी छोटी पर है बड़े काम की बात